शमुल भरिशवक्ता की पहली पुस्तक अध्याए 13 शाओल तीस वर्ष का होकर राज्य करने लगा और उसने इस्राइलियों पर दो वर्ष तक राज्य किया फिर शाओल ने इस्राइलियों में से तीन हजार पुरुशों को अपने लिए चून लिया और उन में से दो हजार शाओल के साथ मिकमाश में और बेतल के पहाड पर रहे और एक हजार योनातान के साथ बिन्डैमिन के गिबा में रहे और दुसरे सब लोगों को उसने अपने देरे में चाने को विदा किया, तब योनातान ने पलिष्टियों की उस चवकी को जो गिवा में थी मार लिया, और इसका समाचार पलिष्टियों के कानों में पड़ा, तब शाउल ने सारे देश में नरसिंगा फुक्वा कर यह कहला भेजा, कि इबरी लोग सुने, और सब इ कि पलिष्टि इसरायल से ग्रुना करने लगे है, तब लोग शाउल की पीछे चलकर गिलगाल में इकटे हो गए, और पलिष्टि इसरायल से युद्ध करने के लिए इकटे हो गए, अर्थात तीसजार रत और छहजार सवार और समुद्र के तीर की बालु के किनकों के समान बहुत से लोग इकटे हुए और बेता बेन के पुर्व की ओर जाकर मिकमाश में छावनी डाली। जब इस्राइली पुरुषों ने देखा कि हम सकेती में पड़े हैं और सचमुच लोग संकत में पड़े थे तब वे लोग कुफाओ, जाडियो, चक्टानों, गढ़ियो और गढ़ों में जाचिपे, और कितने इबरी यर्दन पार होकर गाद और गिलात के देशों में चलेगे, परंतु शाओल गिलगाल ही में रहा, और सब लोग थर-थराते हुए उसके पीछे हो लिए, वह शमुएल के ठैराय हुए समय अर्थात साथ दीन तक बाट जो होता रह परंतु शमुएल गिलगाल में न आया, और लोग उसके पास से इधर-उदर होने लगे, तब शाओल ने कहा हुमबली और मेलबली मेरे पास लाओ, तब उसने हुमबली को चढ़ाया, जो ही वह हुमबली को चढ़ा चुका, तो क्या देखता है कि शमुएल आप होंचा, औ और शाओल उससे मिलने और नमस्कार करने को निकला, शमुएल ने पूछा, तुने क्या किया, शाओल ने कहा, जब मैंने देखा कि लोग मेरे पास से इधर-उदर हो चले हैं, और तू ठैराय हुए दिनों के भीतर नहीं आया, और पलिष्टी मिकमाश में इकटे हुए है, तब मैंने सोचा कि पलिष्टी गिलगाल में मुझ पर कभी आपड़ेंगे, और मैंने यहवा से बिंती भी नहीं की है, सो मैंने अपनी इच्छा न रहते भी होम्बली चड़ाया, शमुएल ने शाओल से कहा, तुने मुर्खता का काम किया है, तुने अपने परमिश्वर यहवा की आज्या को नहीं माना, नहीं तो यहवा तेरा राज्य इस्राइलियों के उपर सदा स्थिर रतता, परंतु अब तेरा राज्य बना न रहेगा, यहवा ने अपने लिए एक ऐसे पुरुष को ढून लिया है, जो उसके मन के अनुसार है, और यहवा ने उसी को निकला, और गिलगाल से बिन्यमिन के गिबा को गया, और शावल ने अपने साथ के लोगों को गिन कर कोई छह सव पाए, और शावल और उसका पुत्र योनातान और जो लोग उसके साथ थे, वे बिन्यमिन के गिबा में रहे, और पलिष्टी मिकमाश में डेरे डाले और पलिष्टियों की च्छावनी से नाश करने वाले तीन दल बांध कर निकले। त्योंकि पलिष्टियों ने कहा था कि इबरी तलवार वा भाला बनाने न पाए। इसलिए सब इस्राइली अपने अपने हल की फली और भाले और कुलहाडी और हंसुआ तेज करने के लिए पलिष्टियों के पास जाते थे। परंतु उनके हंसु, फलो, की खेती के त्रिशुलो और कुलहाडीों की धारे और पैनों की नोके ठीक करने के लिए वे रेती रखते थे। सो, युद्धे के दिन शाओल और योनातान के साथियों में से किसी के पास न तो तलवार थी और न भाला, वे केवल शाओल और उसके पुत्र योनातान के पास रहे। और पलिश्टियों की चौकी के सिपाही निकल कर मिकमाश की घाटी को गए।